दोस्तों आप सभी लोगों का भाई फिर से स्वागत है एक नए प्रोडक्ट के अंदर। और मेरे को लगता है कि ये प्रोडक्ट आज के टाइम में घोड़े वालों के लिए बहुत ज़्यादा मोस्ट पॉपुलर प्रोडक्ट है। और इस प्रोडक्ट के क्या फ़ायदे हैं ये तो मेरे को लगता है सर ही बताएंगे। और मेरे को लगता है कि इंडिया के बहुत टॉप टॉप के घोड़े हो या फिर किसान के घोड़े हो, हर घोड़ों में आजकल 70-80% घोड़ों में ये प्रॉब्लम आती ही आती है। तो भाई इससे निजात पाने का क्या तरीका है, तो उसके बारे में आशीष जी हमारे साथ में मौजूद हैं। उन्होंने ये एक प्रोडक्ट बनाया है और मार्केट में इसका सफल परीक्षण भी किया है और सफल होने के बाद में ये आज ये प्रोडक्ट हम आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो सर मैं चाहूँगा सबसे पहले इस प्रोडक्ट के बारे में बताएं कि ये प्रोडक्ट किस किस रोग के अंदर काम आता है।
प्रदीप भाई, ये प्रोडक्ट है ना जो जॉइंट का स्वेलिंग है, पीछे के पाँव में पानी भरने का प्रॉब्लम रहता है।
हम्म। आप सर थोड़ा सा कोशिश करना कि जैसे पैरों की ये समस्या के लिए काम आता है प्रोडक्ट, तो थोड़ा सा हिंदी में ही बताओ जिससे हमारे हर घोड़े वाले को ये चीज़ समझ में आ सके, क्योंकि मेरे को लगता है कि घोड़े की नींव पैर है और ये चीज़ आदमी को मैं ये समझता हूँ कि अच्छे से समझ में आए।
हम्म जी बिल्कुल बिल्कुल प्रदीप भाई, अपन वही काम करते हैं प्रदीप भाई पहले कि पूरा इसका मैकेनिज्म क्या है।
हाँ, पहले तो आप जैसे ये बताओ कि ये प्रोडक्ट पैरों से हिसाब से पानी वगैरह में काम आता है, तो पैरों में पानी आता कैसे है?
जी।
मेरे को लगता है जो आती कैसे उस पर भी फोकस करना बहुत ज़रूरी है। ये तो जाएगा कैसे उसका समाधान हम लोगों को बाद में बताएंगे, आता कैसे पहले वो बताएं।
देखिए प्रदीप भाई, जो पीछे का जॉइंट है पाँव का, उसको हॉक जॉइंट बोलते हैं मेडिकल टर्म्स में।
हम्म। बिल्कुल।
वहीं पर स्वेलिंग आ जाती है किसी वजह से, यानी कि कोई इंजरी हुई है वहाँ पर, कोई लग लग गया है, कोई बीमारी ऐसी है, इन्फेक्शन लग गया है, या तो फिर उसको कॉन्जेनाइटल यानी कि उसके मदर फादर में है तो वो उसकी वारसागत में चले आता है, कंजेनाइटल भी ये होता है।
हम्म। बिल्कुल।
ये पानी भरने का दो तरह के जैसे स्वेलिंग रहते हैं, एक में भरता है पानी, जो वो जॉइंट है उसके ऊपर एक कैप्सूल रहती है जॉइंट के अंदर, उसके अंदर पानी भरेगा और वो सॉफ्ट रहती है, उसको बोलते हैं बॉग स्पेविन, यानी कि पोटी बोलते हैं हिंदी में।
हम्म। बिल्कुल।
और दूसरा स्वेलिंग्स रहता है जिसमें हड्डी बन चुकी है, वो पूरा हार्ड रहता है, उसको बोलते हैं बोन स्पेविन। तो इसमें से जो बोन स्पेविन है, जो दूसरे नंबर का स्वेलिंग्स है यानी कि सूजन है, जो बोन स्पेविन में आपको कोई तरह से ज़्यादा रिजल्ट मिलने के चांसेस बहुत कम है।
कौन से में?
बोन स्पेविन में जो हड्डी जैसी हार्ड हो जाता है जॉइंट्स, हड्डी पूरी हार्ड होके स्वेलिंग हो जाती है, यानी कि मजबूत हो जाती है वह, तो वहाँ पर अपने को बहुत कम चांस है, बहुत कम है।
अच्छा, हड्डी के अंदर। ओके। हाँ, यानी रिजल्ट मिलने के चांस कम है। ओके।
और वो पूरे जॉइंट्स को इन्वॉल्व करके वो स्वेलिंग करता है, यानी कि सूजन लाता है बोन वाले में।
हम्म।
अपन बात कर रहे हैं बॉग स्पेविन की, जिसमें सिर्फ पानी होगा और वो भी जो जॉइंट रहता है उसके ऊपर के भाग में होगा, और जब अपन हाथ लगाएंगे उसको तो वो एकदम सॉफ्ट होगा, यानी कि आप हाथ लगाते आपको पता चल जाएगा कि सॉफ्ट एरिया है यहाँ पर।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
उस कंडीशन को बॉक्स पेविन बोलते हैं।
हम्म।
और ये घोड़ों में लेमनेस, बॉक्स पेविन से कभी लेमनेस नहीं आती है, कई बार आती है, पर क्या रहता है वो कंडीशन जो है बोन बॉक्स पेविन की, उसकी वजह से उसके आगे हेरिडिटरी में और उसको ज़्यादा जल्दी में एक्सरसाइज शुरू करवा देते हैं। जैसे कि
यानी कि ज़्यादा जल्दी एक्सरसाइज देना शुरू कर देते हैं।
जैसे कि कई बार क्या होता है, छः महीने सात महीने के बच्चे होते हैं तो उनको लंजिंग देना और एक्सरसाइज देना स्टार्ट करवा देते हैं, तो वो जॉइंट पे एक टाइप का प्रेशर बनता है, वो कंटिन्यूस राउंड में घूमता है, तो वहाँ से वो टीयर होके वो कैप्सूल में पानी एक्सेस जमा हो जाता है और वहाँ पर पोटियाँ बन जाती है, तो उसका इलाज पॉसिबल है।
हम्म बिल्कुल। हम्म बिल्कुल। हम्म पर जो हड्डियों में पानी भर गया उसका थोड़ा सा यानी कि चांस कम है।
हड्डी बन गई है जो हार्ड मास है, जो बोन्स पेविन है उसमें कम है, जो बॉक्स पेविन है वो उसमें अपन ठीक कर सकते हैं उसको।
हाँ हाँ। बिल्कुल। उसमें तो सर ये पानी के भी कुछ प्रकार होते हैं कि जैसे बुखार के प्रकार होते हैं?
ये दो तरह का होता है ना, मैंने बोला एक सॉफ्ट होता है वो बॉक्स पेविन है, नहीं नहीं और कोई पानी नहीं रहता इसमें।
हाँ हाँ। और और किसी तरीके का पानी नहीं होता? तो सर आप जैसे माने चलो ये भरता कैसे और क्या गलती कर देते हैं लोग, उस पर भी थोड़ा सा बताएं।
हाँ, ये मैंने बताया कि आपको कि जल्दी कम उम्र में बच्चों को एक्सरसाइज वगैरह हार्ड एक्सरसाइज स्टार्ट करवा देते हैं, तो वो जॉइंट पे एक प्रेशर बनता है और वो कैप्सूल में पानी भरना स्टार्ट हो जाता है।
हम्म
कई बार जनरल इन्फेक्शन पूरे ब्लड में अगर इन्फेक्शन लग जाता है तो भी वो जॉइंट खराब होते हैं, और कई बार मदर फादर की साइड से भी उसके अंदर आने के चांस है, उसमें हेरिडिटरी चांसेस हैं।
हम्म बिल्कुल। तो सर अब इनको सही करने का क्या जुगाड़ है?
प्रदीप भाई, हमने पूरा आयुर्वेदिक एक फॉर्मूला बनाया हुआ है।
हम्म डब्बा तो मेरे लगे खूब भारी भरकम बनाया है।
हाँ, ये पूरा तीन केजी का डब्बा रहता है।
तीन के जी का?
हाँ, ये पूरा दो महीने का कोर्स है।
ओके। दो महीने का।
हाँ, ये
तो ये देना कैसे फिर?
ये ये स्कूप रहता है प्रदीप भाई पचास ग्राम का।
हाँ हाँ।
ये अपने को सुबह शाम सुबह शाम मिक्स करके दाने के साथ ही देना है। इस तरह से ओपन करके आपको, हाँ, ये ऊपर से पूरा ये जैसे कि रूटीन जो अपन को प्रॉब्लम पता चलती है कि चलो हमारे बच्चे या बच्ची या घोड़े या घोड़ी में पानी का प्रॉब्लम स्टार्ट हो गया है, तो आपको एक बार चेक कर लेना है कि सॉफ्ट वाला है कि हार्ड वाला है।
डिब्बा स्मार्ट लग रहा है ना? हम्म हम्म।
अगर
तो कब आम आदमी कैसे पता लगाएगा वो?
वो टच करते ही पता चल जाता है, जॉइंट्स के ऊपर के भाग में है तो वो सॉफ्ट वाला है, और पूरे जॉइंट्स को कवर करके है और हार्ड है पूरा, वहाँ टच करने पर आपको सख्त लगता है, हार्ड लगता है, तो वो बोन्स पेविन है, तो उसमें ये काम नहीं आएगा प्रदीप भाई।
हाँ हाँ। ओके। हम्म तो वो बिल्कुल। ओके।
ये अपने को छः महीने के ऊपर के बच्चों को स्टार्ट कर देना है, अगर छः महीने से बच्चे को, और सबके लिए डोज सेम है, ऐसा नहीं है कि छः से बारह महीने के लिए अलग है, बारह से एडल्ट के लिए अलग है, सबके लिए सेम है।
छः छः महीने से ऊपर के बच्चे को। ओके। यानी कि स्टैलियन हो, घोड़ी हो, सबके लिए सेम है।
और प्रेग्नेंट घोड़ी को भी दे सकते हो और स्टिलियन को भी आप दे सकते हो, किसी भी कंडीशन में दे सकते हो। इस तरह से आपको एक स्कूप लेना है, अपना जो रूटीन दाना है उसके अंदर ही आपको मिक्स करना है और आपको खिला देना है।
हम्म
इसमें दो बार है, सुबह और शाम है, और ये कंटिन्यूस देना है प्रदीप भाई, कंटिन्यूस देना है।
पूरे दिन में एक ही बार देना है, सुबह और शाम? ओके, दो महीने तक लगातार।
अगर पानी का लेवल ज़्यादा है तो आपको एक डब्बे से 60-70% रिकवरी मिल जाएगी, तो आपको दोबारा दूसरा डब्बा देना है
हाँ हाँ, ओके, यानी कि दो महीने आपने दे दिया, आपको फ़ायदा लग रहा है तो दो महीने और दे दो।
और देना है।
ओके।
कई बार क्या होता है इसका वेरिएशन, जैसे कि आज हमारे वीडियो को देखेगा पानी 12 महीने से, 15 महीने से, 3 साल से है, तो वो पुराना पानी है, उसको निकालने के लिए इसके दो डब्बे जाएंगे।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म हम्म
अगर फ्रेश है, जैसे कि 15 दिन पहले पानी आया है, एक महीने पहले आया है, तो वो एक डिब्बे के अंदर क्योर हो जाता है, क्योर हो जाता है वो।
यानी कि दो महीने दे दे हुए बहुत है। तो सर ये किस किन चीज़ों से बना हुआ है प्रोडक्ट?
ये पूरे आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स हैं प्रदीप भाई, सोलह या सत्रह आइटम हमने मिक्स किए इसके अंदर और इसका फाइन पाउडर बनता है।
हम्म हम्म ओके।
और ये हमारे पास, आपको बता दूं कि पूरे स्टॉक की हमारे पास शॉर्टेज रहती है।
क्यों है शॉर्टेज? क्यों बना के रखो ना दवा के, ये तो ये,
हमारे पास एक महीने ये एक डब्बा
ये तो काम आने वाला प्रोडक्ट है, मेरे को लगे इसकी शॉर्टेज तो रहनी नहीं चाहिए आपके पास।
नहीं प्रदीप भाई, इसको इतना फाइन पीसना पड़ता है कि दो दिन के अंदर या डेढ़ दिन के अंदर एक से या दो डब्बे हमारे बनते हैं।
हाँ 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 हाँ, यानी डेढ़ दो दिन में एक या दो डब्बे, एक डब्बा।
एक डब्बा पीसता है पूरा, उतना हार्ड मटेरियल रहता है वो, तो पीसने में ही ज़्यादा टाइम लगता है और वो लंबी प्रोसेस में एक निकालना पड़ता है उसको।
ओके, तो इसका भी सर परीक्षण करा के मार्केट में डायरेक्ट ही लॉन्च कर दिया?
नहीं प्रदीप भाई, इसका तो हमने बारह महीने से स्टार्ट किया हुआ था पहले से।
अच्छा, पहले से दे रहे हो?
और आपको मैं एक बताना बात बताना चाहता हूँ कि जितने नाम नामी घोड़े हैं या घोड़ियाँ हैं, उसमें सेवेंटी से सेवेंटी फाइव परसेंट लोग हमारी प्रोडक्ट यूज़ करते हैं।
हाँ हाँ, पर बताएंगे नहीं है ना?
नहीं प्रदीप भाई, नाम तो नहीं बताएंगे, पर
नहीं नहीं नहीं, मैं कह रहा हूँ वो नहीं बताएंगे, हम ही बता देंगे।
नहीं नहीं, सही बात है,
यानी वो तो थोड़ी बताएंगे, कोई घोड़े वाले मेरे को लगता है जो प्रोडक्ट देते हैं वो कभी नहीं बताते हम क्या दे रहे हैं। वो तो हम लोगों को स्क्रीन पे आके बता दे, लोग देना चालू कर दे तो कर दे।
सही बात है, सही बात है।
तो बाकी सर इस प्रोडक्ट का यानी कि अभी जैसे लोगों ने एक साल में प्रोडक्ट दिया होगा, कितने परसेंट रिजल्ट है यानी कि?
नाइन्टी परसेंट रिजल्ट है प्रदीप भाई इसके।
हम्म
पर मैंने इसीलिए अभी क्लेरिफिकेशन कर रहा हूँ दोबारा भी कि जो बंदा यूज़ करने वाला है उसको उनके घोड़े की कंडीशन पहले देख लेनी है।
हम्म हम्म यानी पहले मेरे को लगता है कि आपसे ले रहे तो आपको बता दें कि भाई इतना इतना भर रहा है या जो भी स्थिति है।
देखो मैं मेरे पे किसी बंदे का इस प्रोडक्ट के बारे में फ़ोन आता है तो मैं तो हिस्ट्री लेता ही हूँ कि वो हार्ड है, सॉफ्ट है, किस तरह से है, कितने टाइम से है, फिर मैं उनको सजेस्ट करता हूँ।
हाँ हाँ हम्म बिल्कुल
ऐसा नहीं कि किसी का भी फ़ोन आया और हमने उसको प्रोडक्ट चिपका दिया है, पूरा डिस्कस करके फिर उनको बताते हैं।
बिल्कुल,
और उनको ये भी बता देगा आप जब भी स्टार्ट करो तो गैपिंग नहीं करना है, जैसे कि सुबह दिया शाम को दिया, कंटिन्यूस पूरा प्रोसेस करना है।
यानी कि लगातार देना है यानी कि।
हाँ, हफ्ता दिया, एक हफ्ता स्टॉप किया तो उसमें आपको कभी भी रिजल्ट नहीं मिलेगा। मैंने कई ऐसे भी बंदे देखे हैं कि हमारे पास ये प्रोडक्ट ले लिया, उनने उनके बंदा जो रखा हुआ है घोड़ा साफ सफाई के लिए, वो देता ही नहीं होता है।
हम्म हम्म वो देता ही नहीं होगा।
फिर फ़ोन आता है कि साहब रिजल्ट हमको कुछ मिला नहीं है।
हाँ,
फिर हम जाते हैं तो प्रोडक्ट मंगवाते हुए तो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तो पड़ी रहती है और प्रोडक्ट दिए हुए चार चार महीने हो गए होते हैं, तो वो फ़ायदा आपको नहीं मिलेगा कभी।
तो फिर फायदा कैसे होगा? तो ये कितने दिन चल जाएगा सर प्रोडक्ट? दो महीने?
दो महीने
यानी एक एक चम्मच डालोगे तो?
सुबह शाम देना है प्रदीप भाई।
बाकी क्या कीमत है सर प्रोडक्ट की?
प्रोडक्ट प्रदीप भाई बहुत महंगा है, पंद्रह हज़ार रुपये का प्रोडक्ट है ये, पंद्रह हज़ार का।
पंद्रह हज़ार का। तो मेरे को लगा पंद्रह हज़ार का महंगा क्या है, आज घोड़ों की कवरिंग फीस ढाई लाख होगी तो पंद्रह हज़ार है क्या?
सही बात है, इसीलिए बता रहे हैं,
<laughs> जो और घोड़े करोड़ों में पहुंच गए तो मेरे को लगा पैर, पैर ही मैन है।
मेन पेयर है,
तो मेरे को लगता है पैरों के लिए आदमी अगर दिक्कत आ गई तो पंद्रह हज़ार तो दे ही सकता है।
दे सकते हैं।
मेरे को लगता है कि पैरों की प्रॉब्लम की वजह से ही आज बहुत सारे घोड़ों की रेट मेरे को लगता है बीस लाख के घोड़े दो लाख के हो जाते हैं। अगर पैर ही सही हो जाए और ये पानी की प्रॉब्लम सही हो जाए तो मेरे को लगता है कि वो घोड़े की दो तीन लाख रुपए तो वैसे भी रेट बढ़ जानी।
फील्ड में ऐसे कई घोड़े हैं, कई बच्चियां हैं प्रदीप भाई, क्योंकि रिंग में ये फॉल्ट चलता नहीं है।
हम्म
आप कोई भी पानी वाला बच्चा बच्ची घोड़ा घोड़ी लेके जाओगे वो रिंग में नहीं जीतता है, उसके पॉइंट कट जाते हैं।
वो रिंग में नहीं जीतता ना। हाँ बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं आपका एनिमल डिजर्व करता है, पर वो पॉइंट की वजह से नहीं कर पाएंगे, जीत नहीं पाएगा बच्चा, बच्चा या बच्ची जो भी होगा वो।
हाँ हाँ बिल्कुल।
और इसमें ये चालू करने के भी जब स्टार्ट करते हो आप, तो उसको जब तक ये पाउडर चालू है तब तक कोई एक्सरसाइज नहीं देनी है, बिल्कुल रेस्ट देना है।
हम्म हम्म एक्सरसाइज कुछ बिल्कुल।
और पॉसिबल हो तो एक प्रेशर बैंडेज रहता है, हम लोग जैसे गर्म पट्टा अपने हाथ पे लगाते हैं जब फ्रैक्चर रहता है, वो उस तरह का पट्टा जो जॉइंट है उसके ऊपर लगा के रखना है आपको।
हम्म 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 ओके।
ये दो चीज़ें खास करनी है, एक तो चालू करो तो बीच में कोई ब्रेक नहीं लगानी है, एक्सरसाइज बंद करवा देनी है और पट्टा लगा के रखना है।
और एक्सरसाइज नहीं देनी और पट्टा लगाना है और एक ही चम्मच देना है और जो भी सुबह शाम दे शाम को।
एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम को,
बाकी कीमत जो है वो है पंद्रह हज़ार रुपये।
पंद्रह हज़ार रुपये।
बाकी अगर भाई कोई भाई और भी डिटेल में जाना चाहता है तो सर का नंबर टाइटल में नीचे चल रहा होगा, तो आप भाई लोग कांटेक्ट कर सकते हैं।
एक बात और है प्रदीप भाई, इस प्रोडक्ट हमारे पास 20 से 22 डब्बे हर महीने बनते हैं और हमारे पास बुकिंग 60 से 70 का रहता है हर महीने।
हाँ सर। हम्म हम्म
कई ओनर्स के पेमेंट हमारे पास अभी भी एडवांस पड़े हैं, पर उनको 20-20 25-25 दिन डिलीवरी के
हम्म हम्म। तो तो किसी को चाहिए तो कितने दिन पहले ऑर्डर बुक करे?
मिनिमम 20-25 दिन मान लो, जैसे कि आज ऑर्डर करते हो तो 25 या 20 दिन से पहले मिलना इम्पॉसिबल है।
यानी महीने भर पहले कर देवे।
हाँ, तो मैं आपके चैनल के थ्रू लोगों को बताना भी चाहता हूँ कि कई के पेमेंट मेरे पास आ गए हैं, बाकी हमारी सारी प्रोडक्ट एक हफ्ते या 10 दिन के अंदर तो डिलीवर हो जाती है उनको, तो वो बिल्कुल निश्चिंत रहे।
हम्म हम्म बिल्कुल
आपने अगर बुक करवाया है तो प्रोडक्ट 100% आपके पास आएगा ही आएगा।
पहुंच जाएगा।
हमारे पास स्टॉक नहीं है, इस हिसाब से हम लोग नहीं कर पा रहे हैं।
पिसने में भाई टाइम लग रहा थोड़ा सा।
हाँ,
<laughs> चलो okay sir, thank you.
thank you, thank you.